जब मैं पहली बार Meditation करने बैठी थी ना, मन में थॉट्स आना तो खत्म नहीं हो रहे थे बॉस, टू बी ऑनेस्ट। बहुत मुश्किल था खुद को थॉटलेस कर देना। हर कोई कहता है Meditation करो, मगर कैसे करो? भक्ति करो, मगर कैसे करो? Meditation की डेफिनेशन भी हमने पूरा मुंह ज़बानी रटी हुई है कि जिस पॉइंट पर दिल दिमाग एक हो जाए, निर्विचार हो जाए, थॉटलेस हो जाए, वो है Meditation. मगर होगा कैसे? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल। इसका जवाब होपफुली गीता में मिलता है और वही मैं आज आपको बताने जा रही हूँ ऑन ABP live podcast. ये है गीता अनप्लग्ड, मैं मानसी हूँ आपके साथ। रोजाना की तरह आपके लिए लेकर के आई हूँ गीता से एक श्लोक, उसका मीनिंग बताऊंगी, ट्रांसलेशन भी जानेंगे in Hindi and English both the languages, और अप्लाई करने की कोशिश करेंगे अपनी लाइफ में to make our lives more easy going and sorted. आज जो मैंने गीता का श्लोक लिया है वो फ्रॉम Chapter 8 Verse 12, श्लोक 12। पहले संस्कृत में जान लेते हैं क्या कहता है। सर्वद्वारणि संयम यमनो हृदय निरुद्ध च मूर्धया धायात्मनः प्राणमास्थितो योग धारणाम। ये तो हुआ संस्कृत। अब आते हैं सबसे पहले इंग्लिश ट्रांसलेशन पर, which says the method of bhakti which I am going to tell, means Krishna is going to tell Arjun, is that a worshipper restraining all the doors of the senses, fixing the mind in heart and the life breathes in the forehead, establishing in the contemplation of God, gets established in yog dharan, that is in worship. अब आते हैं हिंदी ट्रांसलेशन पर, इजी वे में समझते हैं। 5 सेंसेस आपको याद होंगे, हमने साइंस में पढ़े थे बचपन में। See, hear, touch, taste, smell. इन 5 सेंसेस के जरिए ही मन संसार में एंट्री करता है। The world enters our mind through these 5 senses. हम सबसे पहले देखते, स्पर्श करते हैं और स्वाद लेते हैं, तब मन इन चीज़ों से अटैच्ड हो जाता है। बार बार इनके बारे में जब आप सोचते हो तो डिजायर, चाहत, अटैचमेंट की पैदा होती है, जिससे मन में बार बार आने वाले ख्याल, विचार, थॉट्स जन्म लेते हैं। इसीलिए संसार को मन के बाहर रोके रखने के लिए ना, जो हमारी इंद्रियां हैं, इन पर कंट्रोल रखने की बहुत ज़रूरत है। और यही कृष्ण गीता में बताते हैं अर्जुन को, सर्वद्वाराणी संयम। इसका मतलब है कि उन छिद्रों को कंट्रोल आपको करना है जो शरीर में प्रवेश करते हैं, उन एंट्री गेट्स को आपको गार्ड करना है जहां से मन में ढेर सारे थॉट्स आते हैं। A practitioner of meditation should guard himself against the incessant stream of worldly thoughts that the unrestrained senses can create. Locking the world out by restraining the mind and the senses is most essential in meditation and bhakti.
आज गीता अनप्लग्ड में इतना ही। मुलाकात आपसे फिर करेंगे कल एक नए एपिसोड के साथ। जानेंगे गीता से ही एक और श्लोक, उसका meaning in English, in Sanskrit, in Hindi, और अप्लाई करने की कोशिश करेंगे अपनी लाइफ पर, क्योंकि कहते हैं कि भाई गीता से बड़ा कोई motivation नहीं। मैं मानसी हूं आपके साथ ऑन ABP live podcast.